नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Rohit Sharma फिर से हाजिर आपके अपने चैनल के अंदर, Rohit Sharma Trainer. तो लीजिए आज शुरू करेंगे बातचीत को एक अच्छी सी मज़ेदार स्टोरी के साथ में। मतलब बोलते ना मज़ा आ गया स्टोरी सुन के, ऐसा कुछ होने वाला है आज। और स्टोरी जो है मेरे एक प्यारे से दोस्त के बारे में है जो मेरे सीनियर हुआ करते थे एक कंपनी में, और नाम Amit Shivapuri. Mister Amit Shivapuri is a good sales person, सेलू बोलते हैं। तो हम लोग काफ़ी अच्छा अच्छा शब्द यूज़ करते हैं उनके लिए, सेल वाले मैनेजर आ गए, बाबा आ गए, <laughs> तो बहुत बढ़िया था। हालांकि उनको कई चीज़ें नहीं भी पता। हाँ तो लीजिएगा। और अमित जी अगर आप मेरी बात सुन रहे हो तो अगर कुछ उन्नीस इक्कीस हो जाए भाई सॉरी। हाँ तो बस बाकी सुनना। तो अमित शिवापुरी जी काफ़ी बढ़िया पर्सन है और बहुत मीठा बोलते हैं, स्वीट स्पोकन। इससे पहले मैं उनकी स्टोरी शेयर करूं, आप सबसे रिक्वेस्ट है जिसने भी सब्सक्राइब बटन ना दबाया हो आज ही टच कर दीजिए, बेल आइकन को टच कर दीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो नोटिफिकेशन पहले ही मिल जाए, ताकि आप किसी दिन मांगे ना ए Rohit Sharma का वीडियो देना, Rohit Sharma Trainer का। <laughs> तो बहुत बहुत शुक्रिया पहले आपका प्यार का। बहुत सारे लोगों ने फ़ोन किए कि काफ़ी देर से नहीं आ पा रहे हैं, इसके लिए सॉरी चाहता हूँ क्योंकि भाई थोड़ा सा बिजी हो गया था काम में, काम कुछ ऐसा था, ऑफिस से कुछ काम आया था तो वो भी करना ज़रूरी था प्रायोरिटी बेस पे। तो दोस्तों फिर से आया स्टोरी के साथ में, और लाइक ज़रूर कर दीजिए अगर आपको बहुत पसंद आए वीडियो तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। और अगर आप कुछ कमेंट चाहते हो प्लीज़ कमेंट भी दीजिएगा कि आप अमित जी की जगह होते तो आप क्या करते। तो यहाँ पे वीडियो शुरू होता है अमित जी के बारे में। और दुबई नाम की प्लेस में, यहाँ पे Punjab में काफ़ी लोग जाते हैं, Punjab क्या पूरे हिंदुस्तान के कई लोग जाते हैं दुबई घूमने के लिए। वो जॉब करने गए थे टेलीविज़न के Showroom के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक्स का Showroom था, टेलीविज़न सेल होते थे। उसने बताया कि बहुत सारे टेलीविज़न उन्होंने लगा रखे होते हैं, एक इधर एक इधर एक इधर, और बहुत सारे ब्ला ब्ला बहुत कंपनीज के। तो, तो वहाँ पे टेलीविज़न लगा रखे हैं और शेख वहाँ खरीदने आते टेलीविज़न, बड़ा बड़ा टेलीविज़न लेते थे वो। वो कहता रहा दस वाट की आवाज़ वाला, पंद्रह वाट की आवाज़, दस वाट की आवाज़ वाले को हम पच्चीस वाट चालीस वाट समझा कर बेचते थे। वो क्या करते रहे, इससे आवाज़ आएगी, ये देखिए आवाज़ कैसे आएगी। और शेख जो हिंदी वालों को थोड़ा ज़्यादा पसंद करते हैं, जो इंडियंस होते हैं वो ज़्यादा पसंद करते हैं हिंदी पंजाबी जो बोलते हैं, तो उनको समझ कम आता है, बट फिर भी फिर भी थोड़ा थोड़ा अंडरस्टैंड कर रहे हैं आजकल वो भी, क्योंकि उनको पता है कि पाला इनसे पड़ना है। तो यहाँ पे Showroom में वो लगा था जॉब, नए नए कहता मैं जॉब लगा वहाँ पे, कुछ अरबी शब्द भी वो अमित जी बोल लेते थे और काफ़ी बढ़िया लैंग्वेज है वहाँ की दुबई की। तो अमित जी ने बताया कि शेख जी, शेख आए तो कहते हैं इसका आवाज़ कितना है, तो उसने बताया इसका आवाज़ बहुत ज़्यादा है। उसने कहा सुनाओ, तो सुनाते सुनाते उसने क्या किया, सारे के सारे जो टीवी थे उनकी आवाज़ सेम चैनल लगा के फुल कर दी। कहते ये इसका आवाज़ है। और कमरा बंद होता, कहता नॉइस बहुत फैलती है, बहुत नॉइस फैलता है। उसने चिल्ला के बोला, उसने खुद भी चलाया और उस आवाज़ में ये बहुत आवाज़ है, ये ऐसा चा, ये सौ सौ वाट का आवाज़ आता है। क्योंकि सौ वाट का क्यों आएगा, क्योंकि दस दस वाट वाले दस टीवी लगे हुए थे भाई स्पीकर वाले। तो यहाँ पे उसने चिल्ला के बोला, उसने मेरे को फंडा बताया, कहता मेरा सीनियर था वहाँ पे, वो भी इंडियन था। उसने बताया झूठ बोलो ऊंची बोलो सच लगता है। बट दोस्तों अगर हम सच ही बोल रहे हैं, आग लगी सच्ची बोल लें, ऊंची क्या धीरे भी बोले तो भी सच्ची लगेगा। हाँ ऊंची लोग क्यों बोलते हैं, because उसमें क्या होता है एनर्जी लेवल ले आते हैं, वो ठीक है मैं मानता हूँ, बट हाँ झूठ ना बोलो भाई, मेरे हिसाब से वो गलत था।
उसके बाद शेख जरूर कंप्लेन करने उनके पास आएगा, बट उन्होंने मेरे से शेयर नहीं किया था कि शेख कंप्लेन करने आया कि इसकी आवाज़ घर जाके कम कैसे हो गया। वहाँ तो इसका सौ वाट का आवाज़ आता था और घर आकर इसका आवाज़ आवाज़ दस से भी कम लगता है, क्योंकि उसका घर खुला खुला था। <laughs> तो भाई इसलिए कभी भी झूठ ना बोले अपने काम में, व्यवसाय में कभी झूठ ना बोले, सच का साथ दें। जब आप सच बोलते हैं और अच्छा बोलते हैं, किसी को वो चीज़ पसंद आ जाए तो वो चीज़ खरीदता है। अगर आप झूठ बोलते हैं वो चीज़ आगे कभी रेफरेंस में कन्वर्ट नहीं हो सकती दोस्तों। और जब भी आप झूठ बोलेंगे, इसमें झूठ बोलने में नुकसान किसका है? आपका अपना, कस्टमर का तो आप कर ही रहे हैं जी, अपना भी नुकसान होगा। परंतु सबसे रिक्वेस्ट है, सदा ही सच बोलें, ऊंची बोलो तो भी चलेगा, विद एनर्जी बोलो, सर हमारी गाड़ी में ये होता है, हमारी गाड़ी में ये होता है, हिल असिस्ट फंक्शन है मेरी गाड़ी में, जो कार जो है पहाड़ पे जाती है और कुछ सेकंड तक वहां रुक सक जाती है, मीन्स एक या दो सेकंड या तीन सेकंड मैक्सिमम, उसके बाद वो गाड़ी को आप ब्रेक लगा लीजिए, ब्रेक ना भी लगाओ तो गाड़ी रुकी रहती है हिल असिस्ट में। अब ऐसे बताओ ना कि बस झूठ क्यों बोलना, सच बोलो। और ये इसका ये इसका मीनिंग मैं बताने वाला तो कि अगर मैं बोलूँ सीट बेल्ट का फ़ायदा क्या है, इसका ये फ़ायदा नहीं कि इसे डॉगी बांध लो, इसका फ़ायदा है सर इसे आप अपनी सेफ्टी के लिए इस्तेमाल कर लो, तो सभी समझेगा। हर चीज़ का फ़ायदा बताइए। अगर टू व्हीलर्स की बात करते हैं यहाँ पे आ, कई बार तो गियर तो डालना पड़ेगा मोटरसाइकिल में, सर ना ना गियर डालेंगे जरूरत नहीं है, एक बार भाभी जी को बोल देना तीसरे गियर में गियर डाल दे, चौथे गियर में डाल दे, फिर आपको बाइक दे दे, बस आप बैठ के रेस देना बस, और कुछ नहीं। तो याद रखिएगा ये भी गलत है, झूठ ना बोलें, हमेशा सच बोलें। और कई लोग स्कीम्स पे झूठ बोल जाते हैं, आपको ये फ़ायदा मिलेगा, मैं आपको इतने हज़ार का फ़ायदा करा दूंगा, बाद में कस्टमर आता है वो फ़ायदा नहीं दे पाते और कस्टमर फिर गुस्सा भी करता है। इसलिए और अमित जी का एग्जाम्पल मैंने शेयर किया था क्योंकि उनकी स्टोरी मेरे को बड़ी अच्छी लगी ये वाली, और उन्होंने मेरे बहुत साल पहले कोई अंदाजन मेरे ख्याल से कोई ट्वेंटी ईयर्स बिफोर मैंने स्टोरी सुनी थी, अभी याद आई तो मैंने कहा सब दोस्तों से शेयर करता हूँ। कभी भी झूठ मत बोले अपने काम में, हमेशा सच बोले। सेल में अक्सर लोग सुन, सुनते यही पाए जाते हैं कि आ, सर सेल्स में गोली देना जरूरी होता है। अरे ना भाई ना, सेल में सच बोलना बहुत जरूरी होता है। यदि आपका सच कस्टमर को अच्छा लगा, भाग गया, आपकी बात उसको अच्छी लगी, भाग गई, आपकी बिहेवियर उसको अच्छा लगा, भाग गया, मैं कहता हूं वो वस्तु जो आप बेच रहे हैं उसमें कुछ भी उन्नीस इक्कीस हो तो भी चलेगा, बट आप झूठ ना बोलो तो भाई उसको पसंद आता बंदा। तो इंसान की काबिलियत के कारण वो सामान बिकता है, वो चीज़ें बिकती हैं। हाँ, चीज़ के अंदर भी खूबी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमने समझा कि कभी भी झूठ ना बोलें, हमेशा सच बोल के ही बात करें कस्टमर से, ग्राहक को सच बोलें, ऊंची बोले तो भी अच्छा है, सच बोलें, धीरे बोले तो भी चलेगा, बट हाँ ऊंची का मतलब है विद एनर्जी बोलना चाहिए, ये नहीं कहना चाहिए सर यह गाड़ी में गियर आते हैं, अब इसमें कहाँ से गाड़ी ले लेगा वो जिंगा लाला। अब यहाँ पे क्या बोलना, सर इस गाड़ी में गियर आते हैं पांच, पांच गियर में क्या फायदा होता है, पांचवें गियर में वाइब्रेशन कम होती है सर, क्योंकि पांच गियर इस गाड़ी में वाइब्रेशन कम होगा। और यकीन माना सर आपको कंफर्ट भी बहुत मिलेगा, राइड बहुत कंफर्टेबल मिलेगी इस मोटरसाइकिल के अंदर। जिस तरह मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कार में, सर इस गाड़ी में एक फीचर है, इसका नाम है EBD, electronic brake force distribution. गाड़ी के चारों पहियों में ब्रेक की फोर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देगा आपके एक पेडल दबाने से सर, इससे गाड़ी जो है तुरंत गाड़ी कंट्रोल में आ जाएगी। अब मैं क्या करूं, सुरक्षा बढ़ा रहा हूं। यहां पे आज देखिए मैं एनर्जी से बोल रहा हूं, विद एनर्जी, बट सच बोल रहा हूं, झूठ ना बोले। अगर कुछ ना पता हो मेरे दोस्तों, आप सभी को आपने सीनियर्स को पकड़िए आज ही, उसको बोलो भाई पकड़ पकड़ के बता बता इसके बारे में क्या चीज़ है। हमेशा देखिए ज्ञान ज़रूरी है और ज्ञान बांटने से पहले नॉलेज ज़रूरी है, नॉलेज कस्टमर को समझाने से पहले वो फीचर ज़रूरी है, आपको आना चाहिए ताकि आप कस्टमर को समझा पाए। तो यहाँ पे याद रखिएगा, झूठ बोलो ऊंची बोलो सच लगता है, गलत। सच बोलो ऊंची बोलो सच लगता है, सच बोलो धीरे बोलो सच लगता है, बट सच विद एनर्जी बोलो तो गाड़ी बिक जाती है, सामान बिक जाता है जो आप बेचने वाले हैं। याद रखिएगा कभी भी झूठ मत बोलिए काम के अंदर, विश्वास रखिए, तरक्की करेंगे आप लोग सभी। और दोस्तों इसी के साथ मैं अलविदा लेता हूँ इस वीडियो के अंदर, और आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट, जिसने सब्सक्राइब ना किया हो, जो पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हो, आज ही सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि हर वीडियो आपको पहले मिल जाए। ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। Thank you very much, शुक्रिया। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ।